नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे चैनल बियेन एकाउंटिंग पे इकोनोमिक्स विशे की चर्चा कर रहे थे और इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए जो हमारा दूसरा मुद्दा है टेकनोलोजी द्वारा अर्थ सास्त्र में जो टेकनोलोजी उपयोग में ली जाती है उसके दूसरे मुद्दे की चर्चा करें जो इंटरनेट है उसका देनिक जीवन में हम रोजबर्रा के जीवन में काफी सारा उपयोग करते हैं और किस प्रकार से हम उपयोग करते हैं इसके बारे में हम आज चर्चा करेंगे तो टिटोरियल की बात करें तो कुछ वेब साइटों पर अपने विश्य के पावर पॉइंट प्रेजेटेशन पढ़ने लाइक सामगरी इत्यादी ओपन एक्सेस लिंक में रखी जाती है ऐसी सामगरी को हम पढ़ सकते हैं तब तक हमारे लिए टिटोरियल जिससा साबित होता है यानि कहने का मतलब यह है जब भी हम यह वीडियो आप तक पहुचाते हैं तो किस माद्यम से पहुचाते हैं हम आपको एक लिंक बीजते हैं आप उस लिंक पर क्लिक करते हो और आप हो जाते हो हमारे वीडियो पर इसी प्रकार आपको ऐसी लिंक के आते हैं जब आप उसको क्लिक करते हो तो आप गूगल की किसी वेबसाइड पर पहुच जाते हो और वहां से आपको पढ़ने लायक स मगरे इत्यादी प्राप्त होती है इससे टिटोरियल कहा जाता है ततकाल शिक्षा या जानकारी ततकाल शिक्षा या जानकारी कि यदि हम चर्चा करें तो कुछ संस्ताओं के विशेशक्व्यों का भासण पासण के वीडियो इत्यादी ओपन एक्सेस लिंक पर रखे जाते है कई बार ऐसी वेबसाइट द्वारा हमें वर्गखंट जेसा पढ़ने यों सीखने को मिलता है कॉंप्यटर द्वारा शिक्षकों के व्यापखन स्कूल या कॉलेज के विद्यारतियों के लिए टेलीविजन पर प्रसारित किये जाता है उदारन स्वरूप अर्थसास्तर हम अन्य विशेव में 20 विख्यात विद्यालों के विशेशक्यों के व्याख्यान उपलब्द होते है यानि कहने का मतलम सिर्फ आसान सा यह है कि अभी जिस प्रकार आप मोबाइल द्वारा एक शिक्षा प्राप्त कर रहे हो तो इंटरनेट की सुविदा से यह प्राप्त कर रहे हो तो हमने जो आपको एक्सेस लिंक बेजी उसको क्लिक करके आप हमारे वीडियो पर आते हो और उस प्रकार तकाल शिक्षा या जानकारी प्राप्त कर लेते हो पढ़ने योग्य सामगरी आपको यहां पर मिल जाएगी तो असंग की किताबे इंटरनेट पर बिना किसी मुल्य के पढ़ने को मिलती है जाहिर सी बात है इसके अतरिक्त उस विशे के निश्रानतों के लेक जनरल इत्यादी भी पढ़ने को मिलते हैं तो कुछ जनरल पेशा बरकर भी पढ़ सकते हैं इस सामकरी को इबुक्स इजनरल के नाम से जाना जाता है यानि आप आसानी से कोई भी पुस्तक इंटरनेट गूगल पर सर्च करके पढ़ सकते हो यह इंटरनेट टेक्नोलिजी का उप्योग है अगले मुद्दे की अधि हम चर्चा करें तो अगला जो हमारा पॉइंट है वो है विवित्त जानकारी प्राप्त करना है यदि हमें कोई भी जानकारी किसी की भी जानकारी ना हो तो हम सबसे पहले किसका दरवाजा कटकटाते हैं हम गूगल का दरवाजा कटकटाते हैं जो कि एक सर्च इंटरनेट का इंटरनेट पर सर्च करके अर्थ सास्तर में डि किस प्रकार हम जानकारी सर्च करके प्राप्त कर सकते अन्य जानकारी प्राप्त करना सर्च करके रिफ्रेंश बुक अर्थ शास्क्री द्वारा किये गई व्यक्यांकन उनके पॉइट्स उद्गर्त इत्यादी की प्राप्त कर सकते यानि हम उनके द्वारा लिखे गए लेख अनेक प्रकार की गोर्ण जानकारी का उप्योग किया जाता है जैसे कि सरकार के बजट की जानकारी, बैंकिंग संबन्दित जानकारी, पुर्शी उत्पादन संबन्दित जानकारी, आयात निर्यात का कद गरिबी का अनुमाद, रोजगार का अनुपात और दोगिक जानकारिक वित्य मंत्राले की वेबसाइड इत्यादी पर प्राप्त की जा सकती है उनका महत्तों संस्ता है जैसे की इत्यादी की वेबसाइड का उप्योग होता है विश्वस ने श्रोत अर्थात जो संस्ता है ऐसी जानकार निश्णात को सायता से इकटा करके उसे छापती हो वे श्रोत है यानि कहने का मतलब यह है कि इंटरनेट टेकनोलोजी की मदद से आप इन सभी संस्ताओं की जानकारी पढ़ सकते हो सरकार का अंदाज पत्र बेरोजगारी इत्यादी सभी के विशे में जानकारी आप इंटरनेट टेकनोलोजी के माध्यम से ले सकते हो आगे यदी बात करे तो technology है तो भैस्तान भी काफी सारे होते हैं तो भैस्तान की बात करें तो सर्व पृतम computer की तरह internet भी एक साधन है और शिक्षक की अपनी स्वयम की विचार सक्ती और तर्थ शक्ती का स्तान नहीं ले सकता computer से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हो पर किसी सिख्षक के समक्ष बेट कर पढ़ना और यह से पढ़ने में काभी सारा फर्क देखने को मिलता है इंटरनेट पर अनेग प्रकार की गलत प्रस्तती एहुम नकल भी की गई जानकारी उपलग दोते हैं यानि इंटरनेट हसा, देव सकते नहीं बताता, काभी सारी जानकारी आपको गलत गलत भी दे देता है, पाठकों यहों मिध्यार्तियों को जैसी जानकारी से दूर रखना चाहिए, इसके आतरिक सही और गलत जानकारी को अलग करने के लिए तर्प का उप्योग करना चाहिए कोई भी जानकारी विश्वस्निय वेबसाइट पर से ही लेना चाहिए, नहीं तो गलत निर्देश के मार्क पर जाएंगे, यानि कोई भी जानकारी एक विश्वस्निय वेबसाइट पर से ही आप लीजिए, यदि आपको नहीं मिल रही है, तो किसी से पूछिए बरन तो ग इस बार ध्यान रखे कि कापी सारा अभ्यास कर मठा दिया गया तो इसे छोटे-छोटे मुद्धे आने की संभावना बहुत ही अधिक है। और उनका उप्योग अध्याय नहों संसोधन के लिए किया जाता है। इत्यादी उपलब्द होती है। अर्थतंत्र की तमाम जानकारी के लिए सीड़ी उस मंत्राले के सांक्या के विबाग में से प्राप्त हो सकती है। यदि सीड़ी के आगे यदि हम चर्चा करें। तो इस प्रकार कुछ संस्ता है। जैसे की CMIE, Center for Monitoring Indian Economy। यद भी सवाल काफी इंपोर्डेंट है। यद भी आपके एक्जाम में पूछा जा सकता है। इत्यादी भी संक्या के जानकारी की सीड़ी बेचती है। और समग्र अरततंत्र के महत्वपूर्ण आकडो का स्वाप्वेर बनाती है। यद भी यह अधिक खर्चिला होता है और संसोधन संता है या कंपनी द्वारा खरीदा जाता है। यदि इस परकार कुछ सीड़ी का चितर आपके सामने में ने रखा है। यह होती है सीड़ी और सीड़ी के विशे में आपने संपोड़ा चर्चा या पे सुनी। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर नमबर वन वो समाप तो होता है। आसा है आपको अच्छी तरह से यह चैप्टर समझ में आ चुका है। जब हम मिलेंगे तो इसकी संपोड़ा चर्चा है वो फिर से करेंगे। और तब तक के लिए अगले लेक्चर में हम दूसरा चैप्टर सुरू करेंगे। तब तक के लिए असते रहिए, मुश्कुराते रहिए, स्वस्त रहिए और पढ़ते रहिए। धन्यवाद।